नागपुर के एक व्यक्ति की मालेगांव में गोली मारकर हत्या की गई। घटित प्रकरण को रंजिश के चलते अंजाम दिए जाने की आशंका है। इस बीच मालेगांव पुलिस से मिली सूचना के आधार पर कोतवाली पुलिस मृत व्यक्ति के परिजनों को ढूंढ रही है। मृतक की पहचान महल तुलसीबाग निवासी माधव पवार के रूप में हुई है। कोतवाली थाने में माधव पवार के खिलाफ धोखाधड़ी का मामला दर्ज है। नागपुर से लगभग 220 किलोमीटर की दूरी पर वाशिम जिले के मालेगांव में फुगारी कूटे गांव के पास खेत में किसी ने उसकी गोली मारकर हत्या कर दी। उसके सिर में गोली दागी गई है। शव की पहचान होने के बाद मालेगांव पुलिस ने कोतवाली पुलिस से संपर्क किया, जिससे पुलिस माधव के पूर्व मकान मालिक के घर पहुंची। उसने फोटो देखकर मृत व्यक्ति माधव पवार होने की जानकारी दी, लेकिन पाँच वर्ष पूर्व उसके घर में किराए से रहता था। उसकी पत्नी लकड़गंज थाना क्षेत्र में रहती है। घटना की सूचना देने के लिए उसकी पत्नी को तलाश किया जा रहा है। हत्या क्यों और किसने की, इसका खुलासा अभी तक नहीं हुआ है, लेकिन जांच के लिए मालेगांव का पुलिस दल दो दिन के भीतर नागपुर पहुंचने की संभावना है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा हटवार, BCN news, nagpur.